बैंक का बहिष्कार करना शुरू करो। खान गैंग जो हमारा Bollywood का है, ये इस चीज़ का नाजायज़ फ़ायदा उठाता है। अरे भाई, जब तुम खुद अपनी अम्मी को लेके हज पे गए थे, जब से इससे तलाक हुआ उसकी पत्नी को डर लगना बंद हो गया। मतलब डर किससे था? डर हिंदू धर्म से या देश से, मोदी से नहीं, डर Aamir khan से ही था। Aamir khan दिखाता, बेटी तेरी दूसरी सौत आके चार शादी नहीं होगी, तेरे पास ये रिस्क नहीं होगा, खाना गर्म नहीं हुआ, तीन बार तलाक बोल के बीवी को बाहर निकाली, कुरीति क्यों है तुम्हारे यहाँ? इनका एजेंडा है हिंदू समाज को तोड़ने का।
मोहित जी, मेरा पहला सवाल यही है आपसे कि विज्ञापन के जरिए एक बार फिर Aamir khan हिंदू रीति रिवाजों के साथ खिलवाड़ किए हैं, क्या कहेंगे इस मुद्दे पर?
भाई, विज्ञापन और वो बैंक तो इस बार बदनाम हो रहा है, क्योंकि जैसी संगति में व्यक्ति रहता है, जिसे अपने साथ रखता है, वैसा लांछन आता है। जैसे एक पुरानी कहावत है कि कोयले की कोठरी में दाग लगता है, तो ये अब हर विज्ञापन देने वाली कंपनियों को, फिल्म बनाने वालों को या कोई भी प्रोडक्ट की प्रमोशन वालों को समझना चाहिए कि वो किन लोगों को अपना ब्रांड एम्बेसडर बना रहे हैं। देखिए, विज्ञापन के लिए किसी भी सेलिब्रिटी को क्यों सिलेक्ट किया जाता है कि उसके विचार लोग समझते हैं, सुनते हैं और इसलिए वो चीज़ें फैलती हैं। और इस चीज़ का ये खान गैंग जो हमारा Bollywood का है, ये इस चीज़ का नाजायज़ फ़ायदा उठाता है हिंदुस्तान की संप्रभुता को तोड़ने के लिए, सनातन समाज को बदनाम करने के लिए और हिंदू धर्म को विघटन करने के लिए। अब आप ध्यान से देखिए, इनकी भाई साहब की एक फिल्म आई थी पीके, उस पीके फिल्म में अगर आप देखें तो उन्होंने ये दिखाया था कि धर्म या संप्रदाय इंसान को ख़राब नहीं करना चाहिए, धर्म या संप्रदाय इंसान के अंदर बुराई लानी नहीं चाहिए। लेकिन उसमें इन्होंने जो जो पॉइंट दिखाए, चाहे भगवान शिव को उन्होंने डर के बाथरूम में भागते दिखाया हो या और या भगवान की फोटोएं दीवार पे लगाई कि लक्ष्मी जी लापता, राम लापता, कृष्ण लापता, सब कुछ किया, तो क्या सिर्फ हिंदू धर्म की परेशानी थी? अपने जिस संप्रदाय से भाई साहब बिलोंग करते हैं, मैं उस संप्रदाय का नाम लेने की कोशिश करूंगा, चेष्टा करूंगा, नाम ना लूं क्यों भैया बच्चे छोटे हैं कहीं। अपने संप्रदाय का इन्होंने उस पूरी फिल्म में अगर आप ध्यान दें, एक सीन दिखाया जहाँ पे दो वाइन बॉटल लेके दरगाह से भाग रहे हैं और दरगाह से कुछ लोग इसका पीछा कर रहे हैं। इसमें कोई शक नहीं कि पूजा के स्थान में मंदिर हो, मर्द चर्च हो, गुरुद्वारा हो या दरगाह हो, वहाँ कोई आदमी शराब लेके जाएगा तो वो विरोध का सामना करेगा, पिटेगा भी। अपने लिए इन्होंने अपने संप्रदाय पे एक वो सीन दिखाया और पूरी फिल्म में सिर्फ हिंदू देवी देवताओं को बदनाम किया। ये भाई साहब सत्यमेव जयते करते हैं, उसमें क्या कहते हैं, एक गिलास दूध भगवान पे मत चढ़ाओ, तीन सौ रुपये किसी को खाना दे दो। अरे भाई, जब तुम खुद अपनी अम्मी को लेके हज पे गए थे, बहुत अच्छा काम है, अपने माता पिता को तीर्थ यात्रा कराना, धर्माटन कराना बहुत अच्छी बात है। आप जब अपनी माता जी को लेकर गए हज कराने, तो भाई आप वहाँ ज़मीन पे बैठ के, जो इस्लाम में हज पे या जब उससे हज से पहले जाया जाता है जिस भी वहाँ पे करने के लिए, तो एक प्रथा है कि आपको बिना सिला एक कपड़ा धोती की तरह लपेटना है। तो भाई अगर आपके हिसाब से धर्म के प्रतीकों को मानना गलत है तो आप उस ड्रेस में क्यों गए थे? आप कैजुअल ड्रेस में जाते हैं। लेकिन अगर ये अपने संप्रदाय में जाएंगे अपनी अम्मी को यात्रा कराने, तो ये वही ड्रेस पहनेंगे। और वहाँ इनके फोटो वीडियो आप इंटरनेट पे निकालिए, जाएं ज़मीन पे बैठ के एक बोतल में पत्थर चुन रहे हैं शैतान पे मारने के लिए। तो भाई शिव जी पे दूध चढ़ाना तो रॉन्ग नंबर है, हनुमान जी पे दीपक जलाना रॉन्ग नंबर है, हिंदू धर्म की बात करना रॉन्ग नंबर है, वो रॉन्ग नंबर नहीं था। जब से इससे तलाक हुआ उसकी पत्नी को डर लगना बंद हो गया। मतलब डर किससे था? डर हिंदू धर्म से या देश से, मोदी से नहीं, डर Aamir khan से ही था कि पहले रीना दत्त को छोड़ा दो बच्चे पैदा करने के बाद, फिर किरण को छोड़ने वाले थे, शायद कोई तीसरी लाने वाले होंगे। तो इसको डर अलग तरीके के हैं। और अब ये क्या दिखा रहा है भाई, अगर तुझे बैंक की, बैंक में ये दिखाना था कि हम बैंकिंग की बुरी प्रथा को तोड़ रहे हैं, कॉन्सेप्ट अच्छा है कि बैंकों में अगर कोई बड़ी बुरी प्रथा है, लोगों को परेशान किया जाता है, लंबा चलता है तो तोड़ो, तो उसके लिए क्या हिंदू धर्म ही दिखाना था? पर वो क्या दिखा रहा है कि लड़का विदा होके जा रहा है और लड़की अगर विदा होने के रो रही है तो वो भी क्या, अब हो सकता है कुछ दिन में आप जे एन यू टाइप के कुछ लिबरलों को दिखा दें कि जब लड़की विदा होकर रोती है तो वो भी एक ऑपरेशन है। अरे भाई, जो बच्ची पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल, तीस साल माँ बाप के पास रह के दूसरी जगह जा रही है तो वो रोएगी, ये उसको भी कुरीति दिखाएंगे। भैया तूने ये क्यों नहीं दिखाया कि एक मुसलमान लड़के ने मुसलमान लड़की से शादी करी और घर आने के बाद सास कह रही है बेटी तू यहाँ पे ना बुरके मत रहियो, चल बाहर जाए तो बुरका कर लियो पर्दा, घर में बुरके मत रहियो, घर में तेरे पर बाध्यता नहीं है पांच टाइम नमाज पढ़ने की, घर में इस आने के बाद तेरे ऊपर तीन तलाक का रिस्क नहीं होगा, बेटी तेरे पर हलाला का रिस्क नहीं होगा, बेटी तेरी दूसरी सौत आके चार शादी नहीं होगी, तेरे पर ये रिस्क नहीं होगा। ये कह के भी तो Aamir khan संदेश दे सकता था कि हम जैसे यहाँ प्रथा तोड़ रहे हैं गलत, वैसे हम बैंकों में प्रथा तोड़ रहे हैं, लेकिन वो प्रथा कहाँ तोड़ेगा? हिंदू धर्म की।
लेकिन बैंक का जो विज्ञापन था सर, उसमें Aamir khan एक डायलॉग बोलते हैं, कहते हैं कि सदियों से चली आ रही परंपरा क्यों चलती रहे।
बाल, बाल विवाह की प्रथा ही वो इसलिए आई कि बाहर से आक्रांता आते, बच्चियों को जवान होने नहीं देते थे, उठा के ले आते, उनका, उनकी इज्जत से खिलवाड़ करते थे। तो हमने उन कुरीतियों को धीरे धीरे दूर किया ना। सिर्फ एक राजा राममोहन राय ने नहीं किया, हिंदुओं ने उसके बाद अपनी कुरीतियों को निकाला ना। तो भाई वो कुरीतियां तुम अपने समाज से क्यों नहीं निकालते? चार विवाह की कुरीति क्यों है तुम्हारे यहाँ? तीन बार खाना गर्म नहीं हुआ, तीन बार तलाक बोल के बीवी को बाहर निकाली, कुरीति क्यों है तुम्हारे यहाँ? गुस्सा आ गया तलाक दिया तो दोबारा हलाला कराने की कुरीति क्यों है तुम्हारे यहाँ? मुताह निकाह जैसी अभद्रता क्यों है तुम्हारे यहाँ? उन कुरीतियों में बात कर लेता कह भाई, मैं जैसे पहले कहा Aamir khan दिखाता कि जी एक मुस्लिम युवक ने मुस्लिम युवती से विवाह किया, वो घर में आई और सास ने ससुर ने कहा बेटी इस घर में तू इसकी बेगम बन के नहीं हमारी बेटी बन के आई है, इस घर में तुझे पर्दा करके नहीं रहना, घर के बाहर जाए गैरों के आगे पर्दा कर, बहुत जरूरी है, घर में बेटी कितना रही हो तू। ये क्यों नहीं बोला उसने? वो क्या बोल रहा है कि हिंदुओं की कुरीतियां तोड़ो, नाम लेके नहीं बोला हिंदू की कुरीति तोड़ो, लेकिन पहले क्या दिखाया, बेटी की जगह बेटा विदा होकर आया, लड़का आगे पैर रख के घर प्रवेश कर रहा, फिर वो क्या संकेत दे रहा है कि सदियों पुरानी कुरीतियां क्यों ना तोड़ें। हमें समझना पड़ेगा भाई साहब, इनका एजेंडा है हिंदू समाज को तोड़ने का, कि हिंदू समाज टूटेगा, सनातन समाज में विघटन आएगा, तभी इस देश के अंदर उनकी जो इच्छा है, उनका जो सपना है गज़वा हिंद का, वो काबिल हो पाएगा। कोई बीमारी जब इंसान के शरीर पे आती है ना, दस में से पाँच या आठ को लगती है, कभी दस को नहीं लगती। कोविड जैसी गंदी बीमारी सबको नहीं लगी। डॉक्टर ने क्या कहा, जिनकी इम्यूनिटी स्ट्रांग थी और जिन्होंने प्रिकॉशन लिया उनको कोविड नहीं हुआ। जिस महामारी ने दुनिया में करोड़ों लोग मार दिए, लाखों लोग, करोड़ों को बीमार कर दिया, वो भी उनको नहीं हुई जिनकी इम्यूनिटी अच्छी थी या प्रिकॉशन लिया। गलती हमारे समाज में है।
आज कोई भी इस्लाम धर्म को मारने वाला, मानने वाला, कोई भी सिख धर्म को मानने वाला, कोई ईसाई धर्म को मानने वाला कभी ऐसे किसी एड, ऐसे किसी प्रोजेक्ट में शामिल नहीं हुआ जिसमें उसके संप्रदाय की इंसल्ट होती है। बहुत अच्छा करते हैं मेरे सिख भाई, जो अगर कोई सिख धर्म की बेअदबी करता है तो वो उस पर सज़ा देते हैं, लेकिन वो कहते हैं तुझे तेरी गलती का एहसास कराएंगे, तू पास के गुरुद्वारे में जाएगा, एक घंटा, आधा घंटा, दो घंटा बैठ के जूते साफ करेगा, सफाई कराएगा, लंगर कराएगा और गलती मान के, कान पकड़ के गलती मान के जाएगा। तो उससे इंसान को एक मौका देते हैं। इस्लाम में तो भाई हिम्मत ही नहीं है। ए आर रहमान जो अपने आप को कभी दिलीप नहीं कहता, ए आर रहमान ही कहता है, उससे कोई गलती हो जाए, वो एक गलत लाइन का गाना गा दे, गाना लिखे कोई और, प्रोड्यूस करे कोई और, वो अगर उसमें म्यूज़िक दे दे तो उसे माफ़ी मांगनी पड़ती है। कारण क्या है, उसके बाद क्या होगा, वो कभी ऐसी गलती नहीं करेगा। हमारे हिंदू धर्म में एक Aamir khan को देखें तो जितने लोग हमें दिख रहे हैं उस एड में, वो सब कौन है? हिंदू संप्रदाय के हैं ना। हो सकता है डायरेक्टर भी हिंदू संप्रदाय का हो, बैंक वाले भी हैं। Aamir khan की शक्ल देख ली, जो उसने कहा वो कर लिया। तो गलती हमारे समाज की है। हम लोग जब तक इंसान अपनी खुद की इज्जत नहीं करेगा, बाहर वाला इज्जत नहीं करता। समाज को भी अपनी इज्जत करने आना चाहिए, हमारा समाज वो नहीं करता। कि सुदर्शन न्यूज़ के जो एडिटर इन चीफ साहब हैं suresh chavhanke जी, उन्होंने बाकायदा एक आधिकारिक रिलीज़ निकाला है प्रेस में कि उनकी कंपनी के जितने भी एम्प्लॉयज़ का और उनके एम्प्लॉयज़ के रिश्तेदारों का au bank में खाता होगा, चाहे सैलरी खाता हो, चाहे बिजनेस करंट खाता हो, चाहे सेविंग खाता हो, उन्होंने एक टाइम लिमिट दी है कि अगर उसमें इन्होंने विज्ञापन को वापस नहीं लिया तो वो उसे बंद करा देंगे। हमको ऐसे एक मुहिम चलानी पड़ेगी जी। धर्म पे बेईमानी नहीं सहेंगे, धर्म धर्म की बेइज्जती नहीं सहेंगे। उसका कारण क्या है कि इस बैंक का बहिष्कार करना शुरू करो। किसी भी प्रकार की हिंसा का विरोध होना चाहिए, कोई हिंसा नहीं होनी चाहिए कि कल को कोई इस बैंक की शाखा के बाहर जाके नारेबाजी लगाए, पोस्टर लगाए, प्रदर्शन करे, वो सब नहीं। क्योंकि इस बैंक में जो काम करने आए हैं माताएं बहनें लोग, वो अपने घर से कमाने आए, अपने परिवार को पालने आए, उनको कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए, उन पर कोई डर नहीं होना चाहिए। लेकिन इस बैंक के साथ अपना व्यवसाय बंद कर दो। किसी बैंक से खाता रखना या खाता निकालना तो हमारा अपना निजी हक है ना। आज अगर मेरी मर्जी है मैं उस बैंक से खाता निकाल के दूसरे बैंक पे ले जाऊं। अगर हम ये सांकेतिक काम करके दिखाएंगे तो इस तरह के लोगों को एक सीख मिलेगी कि हमें आज के बाद हिंदू धर्म, सनातन धर्म या किसी भी धर्म, मैं कहता हूँ किसी भी धर्म विशेष का इस तरह से अपमान नहीं होना चाहिए।